Next question, uh, question says total energy of particle performing S HM depends on, options हैं K comma A comma M या फिर K comma A या फिर K A x या, या फिर K और x। यहाँ पे अजम्पशन ये है कि जो A दे रखा है वो आपका एम्पलीट्यूड है। नाउ इसको, अ, अगर हम, अ, अच्छे से इसको समझेंगे तो अपनी जो, जो टोटल एनर्जी लिखते हैं हम, उसको हम लिखते हैं हाफ के ए स्क्वायर। ए, के आपका कांस्टेंट है और ए आपका, अ, एम्पलीट्यूड है। इसी को अगर हम, अ, के को एक्सपेंड कर दें तो इसको हम लिख सकते हैं half M omega square, अ, ए स्क्वायर। ये भी आपकी, अ, इसकी वैल्यू हो जाएगी। नाउ इस केस में अगर हम देखेंगे तो आपकी टोटल एनर्जी जो, अ, प्रोपोर्शनल है, अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, अ, सिस्टम की बात की जाए तो आपकी के और ए के प्रोपोर्शनल है। इसको, इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number B would be the right answer. अक्सर लोग यहाँ पे कहते हैं कि सर ऑप्शन नंबर ए क्यों नहीं है? ए इसलिए नहीं है कि अगर आपने एम को कंसिडर कर लिया और आपने के को कंसिडर कर लिया, आपने एम को और ए को कंसिडर किया है, उस केस में आपका के है ही नहीं इस उसमें। सो उस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि अगर इन चारों में से मोस्ट अप्रोप्रिएट बेस्ट आंसर कोई है तो वो आपका ऑप्शन नंबर बी है। So based on this, uh, B would be the most appropriate choice.